तो दोस्तों नमस्कार, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं चंद्रा और आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, क्योंकि आज एक meme token के बारे में हम चर्चा करेंगे। Shiba Inu को तो पूरी दुनिया जानते हैं, बाकी दूसरा meme token हम जो अभी इस वीकेंड में देख रहे हैं कि किस meme token की ज़्यादा चर्चा हुई या वॉल्यूम उसमें जनरेट हुई, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बीटीसी की बात कर लेते हैं। बीटीसी अभी छियालीस हज़ार डॉलर पर चल रहा है, छियालीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पर, और अभी ये अड़तालीस तक टच हुआ। और जैसे दुबई में क्रिप्टो एक्सपो की मीटिंग हुई, उसके बाद मीटिंग एंड होते हुए मार्केट का गिरना चालू हुआ और मार्केट अभी भी स्टेबल ही बनी हुई है। तो बात करते हैं कि यह टच किया लगभग चौवालीस हज़ार डॉलर तक और अभी पैंतालीस छियालीस पर ही चल रहा है। मे भी हो सकता है दो दिन, दो तीन दिन अभी और ये मार्केट थोड़ी बहुत डिप में जा सकती है, लेकिन उसके बाद फिर से जो न्यू इवेंट होने वाले हैं यहाँ पर मार्केट ग्रो देखने को मिलेगी। कॉइन बेस का भी मीटिंग होने वाला है, लेकिन वो वर्चुअल मीटिंग होगी। इसके बारे में न्यूज़ आप लोग इंटरनेट से निकाल लीजिएगा। तो हम बात करते हैं थोड़ा सा बीटीसी कैंडल के बारे में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं करंट सिचुएशन पर इतना गया और अभी इसके जस्ट दुबई मीटिंग के पहले जो मार्केट की सिचुएशन थी वो यहाँ पे पंप डंप में जा रहा था। उसके बाद जब मीटिंग स्टार्ट हुई तो सिर्फ इतना ग्रोथ आपको देख, देखने को मिला यहाँ से लेकर के यहाँ तक का। और उसके बाद अभी पिछले 48 आवर में फिर से मार्केट दो डंप देखने को मिला, एक तो ये और दूसरा ये छोटा सा यहाँ पर ये, ये छोटा सा डंप देखने को मिला यहाँ तक का। और अभी इस आज नाइट में ही ये थोड़ा रिकवरी हुई है, मे भी आगे रिकवरी हो सकती है, लेकिन अभी उतना स्ट्रांग नहीं दिख रहा है कि रिकवरी होगी। फिलहाल रिकवरी मान सकते हो, क्योंकि अभी जो इस लेवल पे ट्रेड होंगे छोटे-छोटे यहाँ से प्रॉफिट बुक करते रहिए, बहुत ज़्यादा रिकवरी का उम्मीद मत कीजिए। फंड आपके थोड़े बहुत सुरक्षित होना चाहिए, क्योंकि बीटीसी का जो अभी पैटर्न चल रहा है एकदम इसी पैटर्न को सारे अल्ट कॉइन फॉलो कर रहे हैं। तो चलिए हम जिस meme token के बारे में चर्चा करना चाहते हैं उसके बारे में हम आपको ले चलते हैं सीएमसी पर। तो फ्रेंड आज ये हम बात कर रहे हैं बेबी doge coin के बारे में। बेबी doge coin अभी इस वीकेंड में क्यों चर्चा का विषय रहा, हर एक यूट्यूबर जाके आप अगर आप यूट्यूब चेक करेंगे तो सभी ने लगभग बेबी डॉज के बारे में अपना बयानबाजी रखा है कि बहुत सारा इसमें प्रॉफिट हो सकता है, एक हज़ार लगा दो एक करोड़ बनेगा, दस हज़ार लगा दो दस करोड़ बन जाएगा। तो वैसा तो मैं meme token का मानता नहीं। देखिए meme token जो है वो सारे के सारे गेमिंग प्रोजेक्ट हैं। गेमिंग का मतलब वो अपना गेम खेलने वाला इंटरनेट नहीं, यहाँ गेमिंग का मतलब है कि लोगों का पैसा एक चूना लगाने के सेंस में, इसको हम गेमिंग प्रोजेक्ट मानते हैं। क्योंकि अभी आप देखोगे कि जितना भी meme token आया पिछले एक साल के अंतर्गत में, एक meme token का उनका meme token में पंपिंग डंपिंग का एक टाइम भी आया बीच में, लेकिन meme token में कोई इनोवेशन जैसा कार्य नहीं होता, सिर्फ मनी का इररिस्पेक्टिव तरीके से उनसे छीना जाता है, फिर वहाँ से बाई करवाया जाता है, फिर वहाँ से पंपिंग कराई जाती है। अगर हम Shiba Inu की थोड़ा सा छोड़ दें, क्योंकि Shiba Inu एक क्रिएटिव बेटी आपकी अपने दिखा सकता है शिबेरियन ब्लॉकचेन आने के बाद, ठीक है। तो आप ये समझिए कि meme token में सिर्फ आपको उतने ही पैसे लगाने हैं जितना कि आप बियर कर सको। अभी अगर meme token की बात देखी जाए तो सबसे फेमस टोकन में meme token जो है Shiba Inu है और बेबी Doge Coin है। Shiba Inu चार जीरो पर चल रहा है और ये आठ जीरो थ्री टू बारह थ्री टू वन टू यानी कि बत्तीस बारह के आसपास चल रहा है। तो आप इसमें थोड़ा बहुत पैसा इस समय डाल सकते हो। और इस वीक में इसकी चर्चा इसलिए रही क्योंकि इसमें बर्निंग हुई थी अभी जस्ट। मैं थोड़ा सा बर्निंग के इनके ले चलता हूँ। बेबी डॉज की कम्युनिटी आप देख सकते हो, बेबी डॉज की कम्युनिटी है। और यहाँ पर जो बर्निंग की अगर बात करी जाए तो जस्ट यही कुछ न्यूज़ था। Three point two quadrillion, three point two quadrillion क्या होता है? 3.2 क्वाड्रिलियन होता है, देखिए जैसे मिलियन के बाद बिलियन आता है, बिलियन के बाद ट्रिलियन आता है और ट्रिलियन के बाद जिलियन आता है, जिलियन के बाद क्वाड्रिलियन आता है। तो भैया इसकी सप्लाई इतनी ज़्यादा है कि इसको रफ पेन पर आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। जिलियन को छोड़ो, बिलियन को छोड़ो, उसको भी पीछे करके रखा quadrillion. Tomorrow we will be, ये अप्रैल दो की है, यानी दो, आज अप्रैल पाँच हो चुकी है, तीन चार तीन दिन पहले की न्यूज़ है। तो इसी न्यूज़ की वजह से थोड़ा सा ये चर्चा में आया। और हाँ, इसका वॉल्यूम भी कंटिन्यू जनरेट हो रहा है, वॉल्यूम कंटिन्यू जनरेट हुआ है, इसी वजह से वीडियो मेकिंग कर रहा हूँ कि हो सकता है हमारे कुछ लोग जो फॉलोअर हैं या जुड़े हैं जैसे तैसे करके ऑफलाइन ऑनलाइन, उनको फ़ायदा हो सकता है। तो थोड़ा सा हम इसका कैंडल के बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बेबी डॉजी का कैंडल है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये Mexc exchange का कैंडल है। और अभी जो मीटिंग के दौरान में, दुबई मीटिंग के दौरान में जो थोड़ी सी ग्रोथ हुई थी, यही ग्रोथ हुई थी। यहाँ से आप देख सकते हैं लगभग ये अट्ठाईस सत्ताईस से लेकर के सैंतीस तक इसमें ग्रोथ हुआ था। उसके बाद मार्केट डंप हुआ और अभी जो एवरेज प्राइस पे चल रहा है काफ़ी अच्छा स्ट्रांग जोन में चल रहा है, यानी कि कोई ज़्यादा डंपिंग नहीं हो रही, कोई ज़्यादा पंपिंग भी नहीं हो रही। तो इस दौरान हमने क्या देखा कि इनका जो तीन हज़ार बिलियन वॉल्यूम डॉलर था, ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ हुआ और अभी पैंतीस सौ पैंतीस हज़ार, सॉरी साढ़े तीन, तीन हज़ार, तीस हज़ार के आसपास था और अभी पैंतीस हज़ार, पाँच हज़ार डॉलर की वॉल्यूम इसमें जनरेट हुई है। देखो ये एक्सचेंज का वॉल्यूम है, मार्केट कैप का नहीं है, पूरे मार्केट कैप का वो मैं दिखा लगभग वन पॉइंट थ्री बिलियन चल रहा है। ये जो मार्केट एक्सचेंजों पर ट्रेड होता है इनका वॉल्यूम है फिलहाल। तो ये भी जिम्मेवार होता है कि किस कॉइन में ज़्यादा ट्रेड हो रहा है, तो इसमें वॉल्यूम काफ़ी बढ़ता भी जा रहा है। हाँ, 1.3 बिलियन जो मार्केट कैप इसका दिखा रहा है वो भी एक सपोर्ट ही है, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है कि सेल बाई की नहीं होती मार्केट कैप पर, वहाँ पर ये आपका ऑल ओवर दिखाता है सपोर्ट कितना है और यहाँ पर दिखाता है कि सेल बाई कितनी की हुई, तो दोनों में यही अंतर है। तो हम इसी पर बात कर लेते हैं कि ये जो आपका बेबी डॉज कॉइन है अभी आप इसमें ले सकते हो, थोड़ा बहुत लेना अपने पोर्टफोलियो का तीन से चार परसेंट, पाँच परसेंट, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आपके पास दो सौ डॉलर है तो आपको दस डॉलर का बाई करना है, अगर आपके पास चार पाँच सौ डॉलर है तो आपको पंद्रह बीस डॉलर का बाई करना है। मतलब रेशियो में आपका वही जाएगा चार से पाँच परसेंट। बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करना, क्योंकि होता क्या है कि जिस रेशियो में आपको डॉजी कॉइन चलता था तो एक रुपये डेढ़ रुपये में उसको कोई नहीं पूछा, इवन पंद्रह पैसा डेढ़ बीस पैसे में कोई नहीं पूछा। लेकिन जिस दिन वो बीस रुपये निकल गया, चालीस रुपये निकल गया, साठ रुपये तक मैंने रेट देखा उसका, तो लोगों ने चालीस पचास रुपये में भर भर के बाई कर लिया और मना करने के बावजूद बाई किया। लेकिन अभी आज देख रहे हो रेट उसका दस रुपये बारह रुपये फिर चल रहा है। तो अब उनका तो लग गए जो चालीस रुपये पैंतालीस रुपये पचास रुपये में बाई करके रखा है उनके ख़त्म पैसे, ठीक है। कितना लंबा टाइम उनको वेट करना पड़ेगा। तो meme token में यही होता है, ग्रोथ यहाँ पे कम है, यहाँ पर गेम बेस है, ठीक है। गेम बेस मतलब समझ रहे हो कि मार्केट को मैनिपुलेट करके सेल बाई करवाना इधर उधर। अब जैसे कुछ कॉइन है लिंक डाट ये सब अगर हम बात करें थीटा वगैरह, इसमें थोड़ा ग्रोथ देखने को मिलता है। लेकिन अभी मार्केट इतनी ज़्यादा चार महीने पाँच महीने से डंप ही चल रहा है कि कोई ग्रोथ दिखा नहीं, लेकिन फिर भी एक अच्छी रेंज में ट्रेड सभी हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आएगा। जो लोग चैनल पे नए हैं प्लीज़ Subscribe करके रखें। जो लोग चैनल पे नए हैं प्लीज़ ये लोगो आप देख लीजिए और सब्सक्रिप्शन को भी आप करके रखिए ताकि आगे वाले आने वाले वीडियो आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिले। रिक्वेस्ट है कि आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके रखें, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वॉल्यूम पिछले अड़तालीस आवर में बढ़ा हुआ है, रेट भी थोड़े से बढ़े हुए हैं क्योंकि ये तीस चल रहा था। और हाँ एक चीज़ और कि अभी इस रेंज में थोड़ा सा बाई कर लेना पाँच छः डॉलर का, बाकी अभी ये आपको हो सकता है कि सत्ताईस तक मिल जाए क्योंकि अभी कोई इवेंट नहीं होने वाला है। आठ दस तारीख के बाद ही इवेंट जैसे कोई चीज़ें होंगी तो उस समय में भी थोड़ी सी मार्केट हो सकती है, ग्रो कर सकती है। फिलहाल अभी थोड़ा सा बाई करिएगा, बाकी वेट करिएगा। सत्ताईस तक अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छा रहेगा, चौंतीस पैंतीस में थोड़ा सा कम अच्छा है, बाकी ठीक है। लॉन्ग पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो अच्छा ही है, बाकी अगर ट्रेडिंग से भी उससे देखेंगे तो सत्ताईस से छब्बीस आता है तो इस समय बाई कर लेना ताकि आप इसको साठ सत्तर में सेल करो जब भी इसमें थोड़ा सा पंपिंग का जोन बनेगा। Shiba Inu की बात हम दूसरे वीडियो में करेंगे, जो अभी इस समय चल रहा है, क्या प्राइस है, क्या मार्केट कैप है, उसके बारे में हम इस वीडियो में नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बेबी डॉज के बारे में सिर्फ इतना न्यूज़ था कि थोड़ा इसी वीकेंड में इसमें बर्निंग हुई और बर्निंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है। वैसे तो एवरी मंथ बर्निंग होती है, लेकिन इस मंथ जो उनका कलेक्शन होता है उसकी बर्निंग करते हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजेक्शन पर कॉइन कट जाते हैं बर्निंग के लिए, ठीक है। तो बर्निंग होते नहीं बल्कि रखे रहते हैं, तो वो कुछ मंथ में या कुछ चौथे मंथ तीसरे मंथ में वो उसको बर्निंग करते हैं। क्वाड्रिलियन बर्निंग एक मायने रखता है, क्योंकि ये 420 के आसपास देखेंगे पॉइंट में जा रहा है, जिलियन क्वाड्रिलियन के बाद भी 420 पॉइंट जा रहा है, तो आप इसका रफ पेन में गुणा गणित कर लेना सप्लाई कितने हैं। थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं इसका स्कैन बी एस सी एक्सप्लोरर पर क्या इसका चल रहा है अभी। आप इसकी सप्लाई देख सकते हो, हम इसी की बात कर रहे थे, 420 समथिंग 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 है इसकी सप्लाई, तो काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, आप लोग इसको चेक करिएगा। इस, इसी में से थ्री पॉइंट टू क्वाड्रिलियन की बर्निंग हो रही है, ठीक है, टोटल। और अभी और आगे भी बर्निंग होगी। जो हम अभी आपको दिखाना चाहते हैं, हम दिखाना ये चाहते थे, इसका जो यूज़र बेस है, ग्रोथ है, कंटिन्यू ग्रो हो रहा है, ये अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि अभी एक हफ्ते पहले की बात देखी जाए तो ये लगभग चौदह हज़ार के आसपास ही था, तिरानवे हज़ार इसी वीकेंड इसमें ग्रोथ देखने को मिला है, तो काफ़ी अच्छा है। थोड़ा बहुत इसमें आप पैसे डाल के रखिए, ठीक रहेगा। Thank you.